प्रिया मित्रबंधु ओम्शाथ आप सभी का जोईन डिवाइन वर्ल्ड चैनल में तहे दिल से स्वागत है आज हम आप सभी को ऐसी डिटी को चुट्कियों में कैसे गाइब करें ये महत्वपन बात बताने जा रहे हैं इससे पहले आप सभी जोईन डिवाइन वर्ल्ड चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले आईए स्वास्त बाहरत की ओर हम सभी का एक छोटा सा कदम क्या कदम कि अब ऐसी डिटी को चुट्कियों में कैसे गाइब करें क्या आप जानते हैं ऐसी डिटी की दवा से हो सकती है आपकी किड़नी खराब जब हम खाना खाते हैं तो इसको पचाने के लिए शरीर में ऐसीड बनता है जिसकी मदद से ये भोजन आसानी से बच जाता है ये जरूरी भी है मगर कभी कभी ये ऐसीड इतना ज्यादा मात्रा में बनता है कि इसकी वज़ा से सरदर्द सीने में जलन और पेट में अलसर जैसे बिमारियां हो जाती है और अलसर के बाद कैंसर तक होने की संभावना बन जाती है और ऐसे में हम घर में रखी हुई इन्नु दवा या पी पी आई मतलब प्रोटोन पंप इन्हिबिटर्स दवा का सेवन अक्सर करते रहते हैं प्रेमित्र बंद हो आपको जानकर आश्य होगा कि पी पी आई मतलब प्रोटोन पंप इन्हिबिटर्स दवा बलड में मैगनीशियम की कमी कर देता है अगर खून में मैगनीशियम की कमी कम हो जाती है तो इससे हमारी किडनी पर असर पढ़ना लाजमी है जिसका सीधा सा अर्थ है कि ये दवाएं हमारी सेथ के लिए खतरनाक है हमने कई ऐसे मुर्ख लोग भी देखे हैं जो एसिडिटी होने पर कोल ड्रिंग्स, पैप्सी, कोका कोला पीते हैं ये सोच कर पीते हैं कि इससे एसिडिटी कंट्रोल होगी ऐसे लोगों को भगवा नहीं बजा सकता है तो बंद हो ऐसी स्थिती में हम कैसे करें इस भ्हंकर एसिडिटी बीमारी का इलाज आज हम आपको बता रहे हैं इस भ्हंकर से भ्हंकर एसिडिटी का चुटकी बचाते हैं हर रसोई की शान है हर नमकीन पकवान इसके बिना अधुरा है ये है आपकी रसोई में मौजूद जीरा जी हाँ जीरा कैसे करें सेवन जब भी आपको एसिडिटी हो जाए कितनी भी भ्हंकर से भ्हंकर एसिडिटी हो आपको बस जीरा कच्चा ही चबाकर खाना है एसिडिटी के हिसाब से आधे से एक चमच मतलब ढाई से पांच ग्राम जीरा खाएं इसके बाद दस मिनट बाद गुनगुना पानी पी लें आप देखेंगे कि आपकी समस्या ऐसे गाइब हो गई जैसे गदे के सरसे सेंग मुझे पूरी आसा है उमीद है कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा ऐसे ही और महत्तवपुर्ण ज्यानवर्थक वीडियो देखने के लिए आप अपने मित्रों को बताना ये ना भूले कि आप अपना ज्वाइन डिवाइन वर्ड चैनल सब्सक्राइब करें आम शार्थ